ये जो मैं सीरीज लाने जा रही हूँ, इसका नाम I am great God है। ये कहानी मेरी फेवरेट एनिमी में से एक है और ये आपको काफी पसंद आएगी। ये एक 21 साल की बॉडी के साथ सात साल के शिजियान की कहानी है। शिजियान की बॉडी आम आदमी से अलग तीन गुना तेजी से बढ़ रही होती है, इसलिए वह डॉक्टर के पास जाता है, परंतु डॉक्टर उसे बिल्कुल नॉर्मल बताता है, जबकि उसकी उम्र तीस वर्ष की हो जाएगी तब वह नब्बे साल का बुजुर्ग आदमी लगने लगेगा और वह जल्दी मर जाएगा। ये जानने के बाद वह डिसाइड करता है कि वह मरने से पहले एक आम जिंदगी जिएगा और स्कूल जाएगा। तो अब यहाँ से शुरू होता है शिजियान की लाइफ में एक नया ड्रामा या ट्रेजेडी, कुछ भी कह लो। तो स्टोरी शुरू होती है दो लड़कों से। वह दोनों लड़के अपने दोस्त होंगशान को चीयर अप कर रहे होते हैं, जो पहाड़ पर चढ़ने की कोशिश कर रहा होता है। इतने में ऊपर से एक लड़का गिरकर आ रहा होता है और वह होंगशान को अपने साथ नीचे गिरा देता है और वह बेहोश हो जाता है। इतने में वह लड़का उसके ऊपर फाट करता है और होंगशान होश में आ जाता है। तब वह उससे पूछने लगता है कि वह कौन है और कहाँ से आया है। तो वह एक ही सांस में उसे सब कुछ बताने लग जाता है। तो दोस्तों, अब हम फ्लैशबैक में जाएंगे और दो दिन पहले की कहानी सुनेंगे। तब वहाँ शिजियान उन्हें बताता है कि वह केवल सात साल का है और उसकी बॉडी तीस साल के आदमी जैसी है, इसलिए वह डॉक्टर के पास जाता है और डॉक्टर उसे सुझाव देते हैं कि उसे अपनी जिंदगी को अभी से ही जीना चाहिए और खूब मजे करने चाहिए, परंतु शिजियान को एक साधारण जिंदगी जीनी है और वह अपने स्कूल चला जाता है। वहाँ पर वह अपने एक दोस्त से बात करता है तो इतने में ही कुछ लोग आते हैं और उन पर अटैक करने लगते हैं और लॉर्ड गोंगल का पूछने लगते हैं। वहाँ बच्चों को रोता देखकर शिजियान उन्हें कहता है कि वो मैं ही हूँ जिसकी तुम तलाश कर रहे हो, और सब वहाँ उसे मारने लगते हैं। वह लोग उसके दोस्त को पकड़ लेते हैं। उसको बचाने के लिए शिजियान आगे दौड़ता है और इतने में वह शिजियान फाट मार देता है और उसके पीछे खड़ा आदमी दीवार पर जाकर गिर जाता है। वह आदमी दोस्त को लेकर भागने लगता है और भागते भागते उसकी उम्र बढ़ने लग जाती है और वह बिल्कुल बूढ़ा बन जाता है। तभी एक डिलीवरी बॉय वहाँ आता है और शिजियान को लॉर्ड गोंगल कहकर बुलाता है। तब वह उसे बचाने के लिए अपनी क्रिस्टल सोल उसकी बॉडी में डाल देता है और उसकी सोल खुद में। इतने में वह डिलीवरी बॉय उसे एक दूसरी दुनिया में जाने का रास्ता बताता है और वह उन लोगों के आने से पहले जल्दी वहाँ से निकल लेता है। अब हम प्रेजेंट में आ जाते हैं। चोंग को उसकी बात पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं होता है। इतने में उसकी मॉम आ जाती है और उन सबको अपने घर ले जाकर खाना परोसती है, पर चोंग अभी भी उससे नाराज होता है और वह वहाँ से उठकर चला जाता है। तब शजियान उन दोनों दोस्तों से कॉक्सुमुन के बारे में पूछता है और तब उसके दोस्त उसे बोलने लग जाते हैं कि आज के बाद तुम इन फेयरी मॉन्स्टर्स का नाम मत लेना। ये सुनकर शजियान सोच में पड़ जाता है। तो तब उसे चोंग की माँ बताती है कि कॉक्सुमुन काफी मीलों दूर एक फेयरी टाउन है और वहाँ जाना एक आम इंसान के लिए नामुमकिन है और वो उसे फेयर एग्जाम के बारे में भी बताती है। इतने में वह सब देखते हैं कि जोंग चोटी पर चढ़ने की कोशिश कर रहा होता है। शिजियान भी वहाँ जाने की सोचता है क्योंकि उसे अपने दोस्त लिंगा को बचाना होता है। इतने में चोंग बीच में उतरकर वापस आता है तो शिजियान एक छोटे बच्चे की तरह जिद करने लगता है कि वह भी उसके साथ ऊपर चलेगा क्योंकि उसे अपने दोस्त को वापस लाना होता है। तब चोंग कहता है कि मैं तुम पर भरोसा नहीं करता, तो मैं तुम्हें क्यों लेकर चलूं? तुम हमारे लिए एक अनजान आदमी हो। इतने में वह कहता है कि मुझे तुम्हारी माँ ने भेजा है। ये सुनते ही चोंग चौंक उठता है। शिजियान उसे बार बार जाने के लिए बोलता रहता है तो उसकी बात सुनकर चोंग की माँ और उसके दोस्त उसकी हेल्प करने के लिए चोंग को मनाने लगते हैं। तब चोंग अपनी तलवार लेकर पहाड़ के बीचों बीच मार देता है और उसे कहता है कि तुम तीन दिन के अंदर वहाँ पर चढ़ कर दिखाओ, परंतु शिजियान वहाँ पर चढ़ नहीं पाता है। इतने में चोंग घर चला जाता है और शिजियान पीछे से उसके दोस्तों के साथ वहाँ पर चढ़ने का प्लान बनाता है। शिजियान अपना दिमाग लगाकर बैलून के सहारे वहाँ पर चढ़ जाता है, उसकी तलवार को नीचे ले आता है। चोंग उस पर गुस्सा करने लगता है क्योंकि वह फेयर एग्जाम में मरे हुए लोगों की ग्रेव के ऊपर बैठा होता है। चोंग उसे बताता है कि उसका बैलून तीस फीट पर जाकर उसकी जान ले लेगा। तब शिजियान उसे पूरे जिगर के साथ कहता है कि मैं कभी बिना प्लान के कोई काम नहीं करता। इसके बाद वह सब डिसाइड करते हैं कि वो चारों उस बैलून के सहारे ऊपर उस चोटी पर चढ़ेंगे। उन चारों की जोड़ी एकदम परफेक्ट और लाइट वेट होती है। जब वह सब ऊपर चढ़ने लगते हैं तब बैलून का फ्यूल खत्म हो जाता है और तब चोंग को याद आता है कि उसके गांव के लोगों को उससे कितनी उम्मीदें हैं और वह अपनी रस्सी काटकर ऊपर चढ़ जाता है। इतने में उसके बाकी के साथी गिरते समय लकड़ी को पकड़ लेते हैं और मेहनत करके ऊपर आ जाते हैं। तब वहाँ फेरी आती है और उनके आगे दो शर्त रख देती है। पहली, ये कुछ मैटर नहीं करेगा कि तुम्हारा रिजल्ट क्या आएगा और तीनों को सबसे पहले समुदाय में रजिस्टर करवाना होगा। दूसरा, पेपर प्लेन पर चढ़ने के लिए उन तीनों को अपनी सोल लाइफ के पचास साल देने होंगे। तब इसके बाद शिजियान भी फेरी के आगे शर्त रख देता है कि अगर वो और उसके दोस्त एग्जाम में फेल हो गए तो फेरी हमें हमारे पचास साल वापस दे देगी। इसके बाद फेरी उन्हें अपने साथ ले जाती है और अपना पूरा टाउन घुमाती है और आखिर में वहाँ लेकर जाती है जहाँ पर फेरी एग्जाम होना होता है। वहाँ जाकर उन तीनों की बहुत बुरी हालत हो जाती है। फेरी उन तीनों को उनसे मिलवाती है जो वहाँ एग्जाम में पार्टिसिपेट करने वाले होते हैं। तब वहाँ के मास्टर, जिसका नाम जोंग होता है, उनकी बड़ी धूमधाम से एंट्री होती है। वह अपने साथ एक बहुत बड़ा राइस केक लेकर आता है। तब वहाँ शिजियान चोंग को देखता है। वहाँ चावल के दाने पाने के लिए उन्हें अपने मास्टर की तारीफ करनी होती है और वो भी बिना कोई वर्ड को रिपीट करे, जो कि चोंग करने में नाकामयाब हो जाता है और मास्टर उस पर हमला कर देता है। इतने में ही शिजियान अनकाउंटेबल उसकी तारीफ करता रहता है और तीन चावल के दाने प्राप्त कर लेता है। तब शिजियान कहता है कि उसे सारे के सारे चावल चाहिए और इससे क्रोधित होकर मास्टर उसे दंड देने लगता है, परंतु उसके आगे फेरी आ जाती है और उसे बचाने लगती है तथा कहती है कि यह मेरे समुदाय के लोग हैं, कोई इन्हें हाथ भी नहीं लगाएगा, इन्हें कुछ करने से पहले तुम्हें मेरा सामना करना पड़ेगा।
और तब ये देखकर मास्टर को बहुत गुस्सा आ जाता है। फिर वो शिजियान और उसके दोस्तों को फिर से मारने का ऑर्डर देता है। तब शिजियान उसके आगे अड़कर सभी लोगों के फेवर में बोलने लगता है और सब लोग भी शिजियान के फेवर में ही बोलते हैं। सभी लोगों की भूख से हालत खराब हो रही थी और सब लोगों को ऐसा बवाल मचाते देखकर मास्टर को गुस्सा आने लगता है और वो अपने लोगों को ऑर्डर दे देता है कि हाथी से इन सबको कुचल दिया जाए। तब वहाँ फेरी सबको बचाने के लिए आगे आ जाती है तो शिजियान उसके आगे आ जाता है और कहता है कि मैं भी तो एक लीडर हूँ, मैं सभी की रक्षा करूँगा। उसी वक्त एक आदमी हाथी के आगे आ जाता है और उसे उठाकर फेंक देता है, जो कि वो मास्टर जूजोंग का ही भाई था। उसका भाई तब अपने छोटे भाई जूजोंग को समझाता है कि भूलो मत, यहाँ फेयरी एग्जाम होने वाला है और फादर भी आने वाले हैं। इसके बाद मास्टर का बड़ा भाई राइस केक शिजियान को दे देता है और कहता है कि ये राइस केक सिर्फ तुम्हारे हैं, अगर तुमने किसी के साथ शेयर करे तो हमारा उसे कोई कनेक्शन नहीं रहेगा। उन राइस केक्स में कुछ शिजियान अपने साथ ले जाता है और कुछ वहीं पर ये कहकर छोड़ जाता है कि ये सारे राइस केक्स मैं यहीं फेंक कर जा रहा हूँ, सड़ते हैं तो सड़ जाने दो। वहाँ के सारे लोग समझ जाते हैं कि शिजियान ये केक्स उनको देना चाहता है और मास्टर के बड़े भाई के जाते ही सारे लोग उन केक्स पर टूट जाते हैं। जब वो तीनों दोस्त बैठकर केक्स खा रहे होते हैं तो वहाँ वो जोंग चैन को देखते हैं। शिजियान उसको एक भरे हुए राइस केक की पोटली देता है जिसे उसका कर्ज उतर जाता है। तभी वहाँ शिजियान देखता है कि कोई लड़का सोल लाइफ के बदले कोई पिल सेल कर रहा था। तभी शिजियान के दिमाग में एक आइडिया आता है और वो उस लड़के से डील करता है कि तुम मुझे अपने ये पिल्स दे दो, मैं फ्यूचर में तुम्हारा प्लान एम्बेसडर बनाऊंगा। फिर जब शिजियान उन पिल्स को देखता है तो उसे कुछ गड़बड़ लगती है और वो देखते देखते उसकी पुरानी यादें याद आने लगती हैं। इतने में ही फेरी वहाँ आ जाती है और उसे डांटकर वहाँ से ले जाती है क्योंकि फेरी एग्जाम शुरू ही होने वाला होता है। वहाँ पहुंचकर शिजियान वो पिल्स की पोटली जोंगशेन के पास फेंक देता है। तब वहाँ पर ज्यूरी के चार मेंबर्स आते हैं और सब लोगों की क्वालिफिकेशन चेक करते हैं और साथ ही साथ मास्टर जोंगचेन को पकड़कर सजा दे रहे होते हैं। वहाँ कुछ डॉल्स होती हैं, उन डॉल्स को खींचकर कोई भी फेरी क्वालिफाई कर सकता है, पर तभी मास्टर उन डॉल्स को अपने कंट्रोल में ले लेता है। इतने में ही वो पिल सेलर बॉय वहाँ आ जाता है और उन्हें बताता है कि क्वालिफिकेशन की इमॉर्टल सील्स कुछ अलग हैं और इवन उनकी लोकेशन भी अलग-अलग है। ऊपर की सील में हेवन है और rise on the soles of feet में सील्स ऑफ अर्थ है। तभी ही वहाँ पर काफी डिफरेंट डिफरेंट स्प्लिट आ जाते हैं। ये देखकर सभी परेशान हो जाते हैं और गिड़गिड़ाने लगते हैं। इतने में ही फिर सेकंड प्रिंस की शिजियान पर नजर चली जाती है। वो देखता है कि शिजियान अपने दोस्तों के साथ टॉप पर चढ़ने की पूरी कोशिश कर रहा होता है, पर उधर ही सेकंड प्रिंस लोगों को खत्म करने का कहता है। दूसरी ओर शिजियान वहाँ चढ़ता रहता है। अगर उसे प्रिंस ने देख लिया तो वो उसे अपने एम तक पहुँचने नहीं देगा। इतने में फेयरी प्रिंसेस फिनिक्स शूज लाने को कहती है, लेकिन उसे सेकंड प्रिंस रोक देता है और उसे कहता है कि तुम ज्यू फैमिली से शादी करोगी और अपना सरनेम भी बदलोगी।
वहीं दूसरी साइड जो शिजियान टॉप पर चढ़ रहा होता है तो उसे प्रिंस को देखकर गुस्सा आता है और वो अर्थ सील में बदल जाता है और उन तीनों को रोकने के लिए एक वेंट सील क्रिएट करता है। पर वहाँ जोंग चैंग आकर उन्हें बचाने लगता है। वो दोनों फाइट कर रहे होते हैं, जिसमें जोंग चैन प्रिंस को बहुत ज़ोर से हिट करता है, लेकिन प्रिंस बाद में जोंग चैन के पैरों को जकड़ लेता है और अपने आदमियों को उन्हें रोकने के लिए बोलता है, पर उनके आगे वहाँ के लोग आ जाते हैं। जोंग चैन की पिल्स वहीं पर गिर जाती हैं और उसमें से वो एक पिल खा लेता है और वो खाते ही प्रिंस को ज़ोर से जकड़ लेता है। वहीं दूसरी ओर जोंग चैन की मदर उसकी सलामती के लिए प्रे कर रही होती है। उसी वक्त शिजियान का हाथ छूटने लगता है और वो वहाँ से नीचे गिरने लगता है। फिर वो उसे वो पिल बॉय वो पिल खाने के लिए कहता है। वो खाते ही शिजियान में बहुत ताकत आ जाती है और वो टॉप पर पहुँच जाता है। ये देखकर सारे हैरान रह जाते हैं, लेकिन शिजियान के साथ ही नीचे गिर जाते हैं। अब शिजियान को फिनिक्स शूज़ तक पहुँचना होता है, जिसके लिए वो सारी पिल्स खा लेता है। नीचे खड़ा पिल्स बॉय उसे एक साथ खाने से रोकता है और कहता है कि सारी एक साथ खाने से वो मर सकता है। इतने में जू फैमिली का चेयरमैन वहाँ आ जाता है। वो ये देखने जाते हैं कि टॉप पर कौन चढ़ा है। स्पेशल पास आते ही शिजियान उस टॉप पेडल पर चढ़ जाता है और चेन को तोड़कर घुमाते हुए नीचे की तरफ़ गिरता है और नीचे खड़े मास्टर, जो कि अभी भी जोंग चैन के पैर को जकड़ कर खड़ा होता है, उस पर वो पेडल गिरा देता है। ये देखकर सब हैरान हो जाते हैं। वो जोंग चैन का हाथ पकड़कर उसे खड़ा करता है और उसका दोस्त तेज़ी से आकर उसे गले मिलता है। पर तभी स्यू अनाउंस करती है कि शिजियान ने जीत हासिल तो कर ली है, लेकिन वो एलिजिबल नहीं है और बाकी सभी कैंडिडेट्स को कहती है कि फेयर एग्ज़ाम अभी भी चल रहा है, तुम लोग अपना एग्ज़ाम कंटिन्यू रखो। और वही दूसरी ओर जोंग यू के फादर उसे उठने को बोलते हैं। जोंग यू खड़े होने के बाद उस डॉल से एक स्पिरिट क्रिएचर को बुलाते हैं और साथ ही जोंग चैन भी अपनी डॉल को शिजियान को देकर स्पिरिट को बुलाने को कहता है। पर तभी जोंग यू एकदम से बहुत बड़ा पत्थर उसकी ओर फेंकता है, लेकिन उसके दो टुकड़े हो जाते हैं। ये देखते ही शिजियान को पता चल जाता है कि ये कौन सी स्पिरिट है और वो वन हिट में ही अर्थ सील के स्पिरिट को डिस्ट्रॉय कर देता है। ये देखकर फेयरी को भी पता चल जाता है कि वो सच में गोंगसम को जानता है और तब शिजियान ज्यूरी से कहता है कि सिर्फ़ मैं अकेला इस पूरे मैदान में खड़ा हुआ हूँ तो आपको अनाउंस करना चाहिए। ये बोलते बोलते ही शिजियान को ब्लड की वॉमिटिंग होने लगती है, उसके बाल वाइट होने लग जाते हैं और उसकी बॉडी से गोंगले की स्पिरिट भी बाहर निकल आती है। वो स्पिरिट उस पर जैसे ही हमला करने लगती है तो वहाँ फेरी अपने पेपर प्लेन के साथ वहाँ शिजियान को बचाने आ जाती है। शिजियान तो बिल्कुल ही एक नब्बे साल का बुढ़ा बन चुका होता है और वो उस स्पिरिट को अपना ग्रैंडफादर बताते हुए उससे फाइट करने का चैलेंज देता है। जैसे ही वो स्पिरिट उस पर अटैक करने वाली होती है, तभी एकदम वहाँ कुछ व्यू एक्टिवेट हो जाता है और ज़ोर से एक धमाका होता है। तभी प्रिंसेस सुपरवाइजर को चेक करने को कहती है कि शिजियान मारा गया या ज़िंदा है। जब सुपरवाइजर उसे देखने जा रहा होता है तो उसकी साँसें चल रही होती हैं और ये देखकर वो हैरान हो जाता है। वो उसे अपने टाउन में शामिल करना चाहता था, इसलिए वो उसे ठीक करने की कोशिश करता है। लेकिन उसी समय वहाँ पर बाकी ज्यूरी के भी लोग आ जाते हैं। युवान जो कि एक सुपरवाइजर है, वो उन्हें कुछ बताने को कहता है। तो इतने में वहाँ फेरी और जोंगमैन आ जाते हैं।
तब जोंग मैन भी शिजियान को बचाने की कोशिश करता है। शिजियान को बचाते बचाते ओल्ड मैन का आखिरी दांत भी गिर जाता है, लेकिन वो उसे बचाने में कामयाब हो जाता है। शिजियान की शक्ल अब कुछ चेंज हो गई थी। खड़े होकर वो ओल्ड मैन का दांत उसके हाथों में दे देता है और कहता है कि मैं आपका कर्ज जरूर चुकाऊंगा। ये सुनकर ओल्ड मैन उसे अपने साथ ले चलता है और कहता है कि आज के बाद ऐसा मत बोलना। इतने में ही जियो फेरी वहाँ अनाउंस कर देती है कि फेरी एग्जाम का विनर शिजियान है। ये सुनकर सब लोग बहुत खुश हो जाते हैं और हूटिंग करने लगते हैं। तभी वहाँ बाकी युवा भी आ जाते हैं और उसे अपने साथ ले जाते हैं, क्योंकि वो उसे अपने समुदाय का हिस्सा बनाना चाहते हैं। वो उसे कहते हैं कि तुम मेरे शिष्य बन जाओ तो मैं तुम्हारी सारी परेशानियों को ठीक कर दूंगा, और अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो मैं जोंग चांग को मार दूंगा। तब शिजियान सोच में पड़ जाता है, क्योंकि उसने पहले ही जियो फेरी को पहले ही प्रॉमिस किया होता है, वो उन्हें धोखा नहीं दे सकता। तब सभी नीचे खड़े लोग बात कर रहे होते हैं कि शिजियान उनके समुदाय को ज्वाइन कर लेगा क्योंकि वो काफी रिच है। ये सुनकर फेरी को गुस्सा आ जाता है और वो अपना गुस्सा वहाँ खड़ी पिल स्टीलर पर निकालने लग जाती है। तभी वहाँ शिजियान आ जाता है और फेरी उस पर भी गुस्सा करने लग जाती है और उससे वो सब मांगने लग जाती है जो जो उसने उसके लिए करा होता है। तभी ही युआन शिजियान को विनर अनाउंस कर देता है और एक न्यू रूल भी स्टार्ट कर देता है जिसमें कोई भी इंसान अपनी एटर्नल सील एक्टिवेट कर सकता है और वो एक क्रिस्टल जोंग चैन को देने का बोलता है क्योंकि वो काफी स्ट्रॉन्ग है और घायल होने के बाद भी उसने हिम्मत रखी। फिर वो क्रिस्टल शिजियान और जोंग चैन दोनों को दे देता है। तब वहाँ ज्यूरी भी होती है और शिजियान कहता है कि वो यहाँ कुछ लेने नहीं बल्कि गोंगसुन से मिलने आया है। फिर शिजियान उस शो क्रिस्टल को तोड़ने लगता है और उन शूज को जोंग चैन को पहना देता है। तभी आसमान से कुछ रोशनी आती है और वहाँ से गोंगली आ जाता है जो कि फेरी वर्ल्ड का मास्टर था और वो अब बुढ़ा दिखाई दे रहा था। और तभी वो बच्चे के रूप में बदल जाता है और बताता है कि जब वो इंसानों की दुनिया में गया तो उसकी डेथ हो जाती है। तभी एक लेडी रो रही होती है और कहती है कि वो उसके बच्चे की माँ बनने वाली है। ये सुनकर सब उसकी फोटो पर पत्थर फेंकने लगते हैं, पर शिजियान को अभी भी उसकी बॉडी में उसकी स्पिरिट फील हो रही होती है। इसके बाद जोंग चैन वापस लौट जाता है और फेरी भी शिजियान को उसके दोस्तों को ताईयू संप्रदाय ले जाती है। वहाँ पहुंचकर शिजियान सोच में पड़ जाता है क्योंकि जैसा उसने सोचा था वो जगह उससे बिल्कुल अलग थी। तभी फेरी उसे बताती है कि उसकी बियर्ड व्हाइट हो रही है। शिजियान ओल्ड मैन पर गुस्सा करने लग जाता है, लेकिन ओल्ड मैन अब और कुछ नहीं कर सकता था। तब ओल्ड मैन उसे बताता है कि अगर तुमने और सोल अपनी बॉडी में नहीं ली तो तुम मर जाओगे। तभी फेरी उसे बताती है कि एक चिकन बहुत से फ्लैश की लाइफ में एक्सचेंज हो सकती है और साथ ही एक और आइडिया भी देती है कि अगर वो एक मॉन्स्टर को मार देगा तो उसे स्पीडली सोल लाइफ मिल जाएगी। लेकिन शिजियान कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा सोल लाइफ पाना चाहता है और ना वो किसी को मारना चाहता है। तभी वहाँ एक आदमी भागता हुआ आता है। फिर सब लोग उसकी तरफ जाते हैं तो किंग फैन संप्रदाय के लोग उनकी मेडिसिन चुराने की कोशिश करते हैं जिनसे यूहान शुहांग फाइट कर रही होती है। पर तभी वो एक बंदा पर्पल पिल खाकर बहुत बड़ा हो जाता है। वो दोनों बराबरी की फाइट कर रहे होते हैं, लेकिन वो होंग को हरा देता है और उसकी इंसल्ट करता जाता है।
इससे फेरी को गुस्सा आने लग जाता है और वो उस पर हमला करने लगती है और तभी वहाँ शिजियान पिग पर बैठकर उसे गिरा देता है और तभी वहाँ पिग्स की पूरी पूरी फौज आ जाती है और तब शिजियान कहता है कि अगर तुम्हें बिजनेस करना है तो तुम्हें पूरी सिंसियरिटी दिखानी होगी। तभी वहाँ एल्डर सन आ जाता है और शिजियान को हिट करके किंग फैन से माफी मांगता है, लेकिन किंग फैन उसकी भी नहीं सुनता और एल्डर सन को भी हिट कर देता है। शिजियान खड़े होकर उसके पास आ जाता है और उससे फाइट करने लगता है, लेकिन तभी किंग फैन उसे ये कहकर छोड़ देता है कि मैं आज तुम्हें जाने देता हूँ क्योंकि फेरी एग्जाम में टॉप स्पॉट पर गए थे और गलती से भी उन पिल्स को बेचने की सोचना भी मत। उसके जाते ही शिजियान जमीन पर गिर जाता है। तभी किंग फैन फिर से नॉर्मल हो जाता है और वहीं दूसरी ओर एल्डर सन ने उसे पकड़ लिया होता है और अपने लोगों से उसे वहाँ से ले जाने के लिए कहता है। पर तभी वहाँ आंट योहान शुहा आ जाती है और कहती है कि शिजियान हम लोगों से काफी ज्यादा पावरफुल है, हमारी सोच से भी ज्यादा। तब शिजियान उसको कहता है कि आप मुझे सारा फेरी पोशन दो और मैं आपको सोल लाइफ ला कर दूंगा। अब फेरी उसे वैली ऑफ इमॉर्टल में लेकर चली जाती है जहाँ उसे फेरी पोशन मिलेगा। वहाँ पर चार टाइप्स के रीजन्स थे, plains area, mountains area, valley areas और डीप पूल एरियाज। शिजियान चल चलकर बहुत थक जाता है और उसे कभी भी फेरी पोशन नजर नहीं आता है। तब शिजियान फेरी से कहता है कि चलो अब हम घाटी पर चलकर देखते हैं। तो फेरी उसे बताती है कि वहाँ जाने में बहुत खतरा है, वहाँ पर स्पिरिट बीस्ट भी हो सकती है, उसे टच करते ही तुम स्केलेटन में बदल जाओगे। शिजियान को देखकर ऐसा लग रहा होता है कि उसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। तब फेरी को गुस्सा आ जाता है और उसे बोलने लग जाती है कि तुमने जो डील करी है उसे पूरा नहीं करोगे तो तुम्हें संप्रदाय से बाहर निकाल दिया जाएगा और तुम्हारी वजह से मैं भी अपनी आजादी खो दूंगी और मुझे एल्डर सन से शादी करनी पड़ेगी। तब वहाँ आंट की आ जाती है और शिजियान को एक रिंग दे देती है और उन्हें बोलती है कि अगर फेरी पोशन चाहिए तो तुम्हें मेरे साथ आना होगा। तब वहाँ आंट अपने गार्ड्स को शिजियान की हेल्प करने को बोलती है और उसे वहीं छोड़कर चली जाती है। तब एक गार्ड उसे बताता है कि करंट में एक फेरी पोशन कार्ड एक महीने से भी कम सोल ऑफ लाइफ के लिए सेल किया जाता है। तब शिजियान सोच में पड़ जाता है और एकदम वहाँ वो पिल्स डीलर आ जाता है। वो उसे कुछ मेडिसिन दिखाता है और कहता है कि मेरी फैमिली इस मैटर में काफी सालों से टैलेंटेड रहे हैं। वो मेडिसिन देखकर शिजियान खुश हो जाता है। आंट के गार्ड्स पूरा गांव जानते थे। तब वो उन गार्ड्स को रिमोना का लालच देकर उनके रिंग्स ले लेता है, क्योंकि अगर वो रिंग्स डालकर हर्बल्स को तोड़ा तो वो खराब नहीं होती हैं। तब वो डीलर रात में किसी जंगल में जाता है और उसके पीछे पीछे शिजियान भी चला जाता है। डीलर उन रिंग्स को डालकर बहुत सारी हर्बल्स तोड़ता है और उन्हें खा लेता है। तभी उसके अंदर बहुत सी पास आ जाती हैं, लेकिन ज्यादा खाने से उसे वॉमिटिंग आ जाती है। तभी शिजियान देखता है कि उसकी बॉडी से एक पिल निकलती है, वही पिल जो शिजियान ने भी एक बार खाई थी और उसके अंदर पास आ गई थी। डीलर की बॉडी से निकली हुई पिल्स उसी की वेस्टेज की थी और वो उस पिल्स को खा लेता है और आंट एक रूप में उसका ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है। ये देखकर शिजियान को भी वॉमिट आने लग जाती है क्योंकि वो पिल्स उसने भी खाई थी। तो वो डीलर शिजियान को समझाता है कि वो उसकी हेल्प करना चाहता है और कहता है कि तुम्हें तो पता ही है कि इस टाइम फेरी पोशन का प्रिंस कितना डाउन है, लेकिन अगर तुम इन पिल्स को रिफाइन कर देते हो तो इन पिल्स का प्राइस उन पोशन से भी ज्यादा होगा। डीलर उसे ये बात सीक्रेट रखने के लिए बोलता है क्योंकि अगर ये बात एल्डर सन को पता चल गई तो वो उन्हें संप्रदाय से बाहर निकाल देंगे। तो फेरी की नजर शिजियान पर पड़ती है और वो फिशिंग कर रहा होता है। फेरी उसे डांटने लग जाती है कि इतना टाइम हो गया और तुमने अभी तक एक पोशन भी इकट्ठा नहीं करा। वहीं दूसरी ओर आंट का गुस्सा देखकर उसके गार्ड्स भी परेशान थे क्योंकि आंट उनसे काम पे काम करवाई जा रही थी, क्योंकि वो आंट की नहीं बल्कि डीलर था। वहीं चेयरमैन के पास गार्ड उससे माफी मांगने आता है क्योंकि वो सही से एग्जाम नहीं करता है, लेकिन चेयरमैन कहता है कि वो तो खुश है उसके काम से, वो नहीं चाहता कि जोंगमैन कुछ भी इंटरफेयर करे और वो गार्ड्स को शिजियान पर नजर रखने के लिए भी कहता है। शिजियान तो अपनी ही मस्ती में घूम रहा होता है, वो रेस्टोरेंट में बैठा होता है। वहाँ बैठे वो वहाँ एक सुंदर सी लेडी को देखता है और कहता है कि यहाँ पर तो कितनी सारी सुंदर लेडीज हैं। तभी वहाँ वेटर उनका खाना लेकर आता है और कहता है कि यहाँ जल्द ही जाओ और जियो फैमिलीज की शादी होने वाली है। इतने में वहाँ पर उनकी बेटी नाक में उंगली डालते हुए आ जाती है। दूसरी ओर शिजियान के दोनों दोस्तों का काम नहीं चल रहा होता है और इसके लिए उन्हें फूड टोकन की जरूरत होती है। उसी दिन रात को शिजियान और डीलर चुपके से देखते हैं जो कि कुछ लोग किसी लड़की के लिए बहस कर रहे हैं, क्योंकि लॉर्ड शीशान जो कि अपने रूम में उस लड़की के लिए वेट कर रहा था, लेकिन उस लड़की के फादर गार्ड से मना करते हुए कहते हैं कि मेरी बेटी अभी मासूम है और उसे बचाने के लिए गार्ड के आगे गिड़गिड़ाने लगते हैं। लेकिन तभी वहाँ शिजियान आ जाता है और खुद को उस लड़की का कजन बताता है, लेकिन वो गार्ड्स को किसी की ना सुनते हुए उस लड़की को धक्का देकर अंदर ले जाता है। तभी लॉर्ड शीशान एक शॉपकीपर को रूम तैयार करने के लिए बोलते हैं और उसे धमकी देते हुए कहते हैं कि अगर आज तुमसे ये लड़की तैयार नहीं होती तो कल से तुम्हारा रेस्टोरेंट भी नहीं खुलेगा। तभी ये देखकर शिजियान उस डीलर से एक ट्रांसफॉर्मेशन पिल मांगता है और वो उस पिल को डीलर को ही खिला देता है और उसे लड़की का रूप देकर लॉर्ड शीशान के पास में भेज देता है। वहाँ लीडर लॉर्ड शीशान के हाथ में फूड टोकन देखता है और उसे मांगने लगता है। तब शीशान उसे कहता है कि तुम पहले ये ड्रिंक पियो, तब मैं तुम्हें ये दे दूंगा। फिर वो उसे ड्रिंक में कुछ मिलाकर पिला देता है, जिससे वो बेहोश होकर बेड पर गिर जाता है। तभी लॉर्ड शीशान उसके करीब जाने की कोशिश करता है, लेकिन शिजियान पीछे से आकर उस पर हमला कर देता है और डीलर को एक पिल खिलाकर वापस उसके रूप में ले आता है और फूड टोकन भी ले लेता है। जब वो वहाँ से निकल रहे होते हैं तो एकदम वहाँ पर गार्ड्स उस लड़की को लेकर आ जाता है, पर तभी जिंगी होल से बाओ जिंगी वहाँ आ जाता है और उनकी हेल्प करता है और तभी शिजियान बाओ को गले लगाकर कहता है कि अब से हम साथ में काम करेंगे। तभी वहाँ पैंथर पे बैठकर एक आदमी आता है और सोल्स ऑफ लाइफ की सारी पिल्स लेकर चला जाता है और अब पूरे किंगडम में प्रॉन्स की सेल के लिए पैम्पलेट्स बंटवाते हैं, जिस पर मेंशन होता है कि ये प्रॉन्स फेरी मेट्स के साथ पकाए गए हैं, जिससे इंसान फिजिकली भी स्ट्रांग बनेगा और एक सोल ऑफ लाइफ के बदले एक पे एक फ्री मिलेगा और इससे लोगों की भीड़ जमा हो जाती है और डिमांड भी बढ़ जाती है। वहीं चेयरमैन का गार्ड उसे ये बात बताने आता है तो चेयरमैन भी वही प्रॉन्स खा रहा था। उसे लगता है कि लॉर्ड शीशान ने फूड टोकन्स शिजियान को सेल कर दिए, लेकिन नहीं, वो टोकन शिजियान लॉर्ड शीशान को मारकर और डीलर को बेच कर लाता है। वहीं घाटी में शादी की तैयारी शुरू हो चुकी होती है। वहाँ पर अलग-अलग देश के लोग आने वाले होते हैं और उनमें से किसी एक से फेयरी की शादी होती है। फेयरी वो शादी नहीं करना चाहती थी और ओल्ड मैन के आगे गिड़गिड़ा रही होती है। तो इतने में वहाँ शिजियान अपने दोस्तों के साथ आ जाता है और सोल ऑफ लाइफ के भरे हुए डब्बों को उसके सामने रख देता है। वो देखकर एल्डर सन हैरान हो जाता है और उससे पूछता है कि ये तुम कहाँ से लाए। तब शिजियान जवाब में उसे ये ना बताते हुए कहता है कि मैंने अपनी शर्त जीती है, अब तुम फेयरी को शादी करने के लिए जबरदस्ती नहीं करोगे, वो उसका खुद का डिसीजन होगा। और शर्त के अकॉर्डिंग एल्डर सन को उसकी आईब्रोज को क्लीन कराना होता है, लेकिन इतने में बाओ वहां आकर गिरता है। तभी वहां चेयरमैन आता है और प्रॉन्स की रेसिपी मांगता है। एल्डर सन को समझ नहीं आ रहा होता कि वो किस बारे में बात कर रहा है। चेयरमैन का गार्ड इतने में तलवार निकाल लेता है और शिजियान आगे आकर कहता है कि तुम्हें जो भी बात करनी है वो तुम मुझसे करो। और इतने में ही गार्ड के हाथ से वो तलवार छूट जाती है जो कि शिजियान को लगने वाली होती है, पर उसके आगे फेरी आ जाती है। लेकिन हैरानी की बात तो ये होती है कि तलवार हवा में ही रुक जाती है। शिजियान के उस तलवार के छूटते ही वो नीचे गिर जाती है। ये देखकर चेयरमैन को लगता है कि ये सब तालिस्मान की वजह से है और वो बिल्कुल अलग तरीके से ही बिहेव करने लग जाता है। चेयरमैन शिजियान से उस रेसिपी के बारे में फिर से पूछता है और उसे खरीदने के लिए भी कहता है, लेकिन शिजियान उसे एक जोर से थप्पड़ मार देता है। वो दोनों मोल भाव की बातें करने लग जाते हैं और आखिर में तय होता है कि शिजियान को chairman five years of soul life देगा और बदले में उसे रेसिपी मिलेगी। चेयरमैन वापस जाकर उससे फूड टोकन के बारे में पूछने लगता है जो उन्होंने शिजियान से चुराए थे। इतने में फेरी उसे वो टोकन उठाकर दे देती है। एल्डर सन जब उससे पूछता है कि उसने वो टोकन उसे क्यों दे दिया, तब वो कहती है कि टोकन शिजियान ने मेरे लिए चुराया था, इसलिए मैंने अब उसे दे दिया। फिर शिजियान सबको शांत रहने और बस तमाशा देखने के लिए कहता है और तभी एकदम चेयरमैन को पता चलता है कि वो रेसिपी तो सबके ही पास है। और जब वो मेडिकल डिपार्टमेंट पहुंचता है तो वहां देखता है कि फेरी मेडिसिन्स भी सारी बिक चुकी हैं। उस रेसिपी की वजह से सारी मेडिसिन्स आउट ऑफ स्टॉक हो जाती हैं। तभी वहां पर एक आदमी आता है और जोर जोर से लोगों को बताता है कि ताइयो वहां पर मेडिसिन सेल कर रहा है।
सभी लोग वहीं पर जाने लगते हैं। तब आन की बताने लगती है कि ये सब तो शिजियान का ही प्लान है, जो कि ये काफी पहले से ही कर रहा था। रात को सब जब खाना खा रहे होते हैं तो शिजियान बाओ से पूछता है कि उसने कुछ क्यों नहीं खरीदा, लेकिन इतने में वहाँ पर फेरी आ जाती है जिसका टोटली चेंज हो गया था। वो उन्हें कुछ बताना चाहती है लेकिन वो बोल नहीं पाती। उसका लुक देखकर सब उस पर हंस रहे होते हैं, लेकिन शिजियान उसकी तारीफ करते हुए कहता है कि तुम पहले से भी ज्यादा सुंदर लग रही हो। तभी एक छोटी सी गड़बड़ी की वजह से वहाँ पर बैठे एक बंदे को गुस्सा आ जाता है और वो फेरी और शिजियान को पहचान लेता है। शिजियान ने फेरी की शादी उससे ना करने के लिए उसकी पालकी जला दी थी। इसी बात को लेकर वो आदमी उससे लड़ने लग जाता है। तब जियो वहाँ आकर उसे बचा लेती है और उसे अपने साथ चलकर कुछ बात करने को कहती है। जब वो दोनों बात कर रहे होते हैं तो उन्हें देखकर सब लोग बातें करने लग जाते हैं कि उनकी जोड़ी साथ में कितनी अच्छी लग रही है। उन दोनों को देखकर फेरी को जलन होने लगती है और वो सब पर गुस्सा करने लग जाती है। जियो के जाते ही फेरी उस पर भी गुस्सा करने लग जाती है। उसके बाद शिजियान जोंगमैन के पास जाता है और यंग दिखने के लिए उससे हेल्प मांगने लगता है, पर जोंगमैन शिजियान की सारी पिल्स ले लेता है। तभी जोंगमैन कहता है कि ये करने के लिए तुम्हें अपनी स्पिरिट को डीप करना होगा, अगर तुम ये नहीं कर सके तो मैं तुम्हारी कोई भी हेल्प नहीं कर सकता। शिजियान उस पर गुस्सा करने लगता है तो जोंगमैन उसमें सारी सोल लाइफ ट्रांसफर कर देता है, लेकिन उसमें कुछ भी फर्क नजर नहीं आता है। तो शिजियान उसे स्पिरिट कॉन्डेंस में डीप करने के लिए बोलता है। तब जोंगमैन उसका हाथ पकड़कर डॉज करने लगता है और उसका स्पिरिट कॉन्डेंस एग्जाम में नाम रजिस्टर करा देता है। उस एग्जाम में बेल को पकड़कर टोंग टाइप टॉप पर चलना होता है और वहीं सामने ज्यूरी के पास पहुंचकर वो कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं और अगर रास्ते में किसी की बेल बज गई तो उसे डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। सब लोगों को डिस्क्वालीफाई होते देखकर शिजियान डर जाता है। इतने में वहाँ युआन आता है और उसे बताता है कि एक टीचर की टीचिंग पे डिपेंड होता है जीतना या हारना। तभी दूसरी ओर जू जोंगयू सबको गिराता हुआ जा रहा था तो गार्ड उस पर हमला कर देता है। सेकेंड टाइम में जो फैमिली जाती है और उनका भी एग्जाम क्लियर हो जाता है। शिजियान को ऊपर चढ़ते देख वो उस पर हमला कर देता है। ये देखकर एग्जामिनर को गुस्सा आ जाता है और वो अपने गार्ड को भेज देता है। गार्ड उसे समझाता है कि यहाँ रूल सबके लिए बराबर है, किसी के लिए कोई भेदभाव नहीं है। शिजियान तभी तेजी से ऊपर चढ़ जाता है और अब क्वेश्चंस पूछता जाता है कि गोंगल अच्छा है या बुरा। शिजियान हड़बड़ाहट में गुड बोल देता है। जब उससे रीजन पूछा जाता है तो वो बहुत बड़ी बड़ी फेंकने लग जाता है। अपनी पूरी कहानी बताते बताते चेम्बर में पहुंच जाता है। वहाँ लिंग्यू रो रहा होता है और रोते हुए शिजियान से दोस्ती के लिए कहता है, लेकिन शिजियान उसे मना कर देता है। तभी शिजियान की नजर 50 सोल लाइफ पर जाती है तो वो उसे हाँ बोल देता है और वो 50 इयर्स ऑफ सोल लाइफ अपने अंदर इंजेक्ट कर लेता है, जो कि सब यूजलेस हो जाते हैं। इससे शिजियान को दुख होता है और अब वो उसे एक क्रिस्टल पीस देता है और कहता है कि जब तुम्हें मेरी याद आए तो इसे यूज कर लेना। और यही दूसरी ओर ताओ समुदाय बहुत खुश होते हैं और सेलिब्रेशन कर रहे होते हैं क्योंकि उनका काम बहुत अच्छा चल रहा होता है। तब शिजियान को बाओ वहाँ नहीं दिखता है। बाओ इमॉर्टल में बाउंस उठा रहा होता है और शिजियान उनके पास जाकर वो क्रिस्टल दिखाता है। तो बाओ उस क्रिस्टल को पहचान जाता है और कहता है कि ये बीस्ट है जो कि सिर्फ फेरी कैपिटल सिटी में ही मिलता है। उस क्रिस्टल को देखकर बाओ शिजियान से काफी जेलस फील करने लगता है क्योंकि उसे भी वो क्रिस्टल चाहिए होता है। उस क्रिस्टल को देखकर बाओ शिजियान से काफी जेलस फील करने लगता है क्योंकि उसे वो क्रिस्टल अपनी माँ के लिए चाहिए होता है और वो उस क्रिस्टल को वहाँ से चुरा लेता है। वैली में फेंट सैन युमलिक सैमटे की एंट्री होती है और तभी वहाँ लिंगयू शिजियान से कुछ हेल्प मांगने के लिए मिलने आता है। तब लिंगयू उसे एक बार तारीफ करने के लिए बोलता है। शिजियान को लालच आ जाता है और वो बोलते ही चला जाता है और उसे वो हर जगह दिखाई देने लग जाता है। अगले ही दिन एक बंदा मास्टर के पास आता है और बताता है कि उनकी वैली में फेक एंड यूमलिक आ गए हैं। वो लोग ताइयो के लोगों को पकड़ने और वैली को सीज करने का ऑर्डर दे रहे हैं। तभी वहाँ पर तायु सब मास्टर्स आ जाते हैं। उनमें चेयरमैन कहते हैं कि तुम्हारी उस रेसिपी से सब लोग मर रहे हैं। पफ के लिए वो एक बॉडी भी अपने साथ में लाया था और वो बताता है कि हमें तो तुम्हारे यहाँ के किसी इंसान ने ये रेसिपी दी थी। ये सुनकर ताओ और बाकी लोग सब हैरान रह जाते हैं। इतने में ही एक आदमी आता है और बताता है कि पूरे वैली में स्पिरिट इंसेक्ट्स फैल गए हैं और सारी फेरी मेडिसिन्स भी खराब हो गई हैं। तभी शिजियान को समझ आ जाता है कि ये बाओ का काम है और तभी काओ भी उसे बता देता है कि उसने रात में मुझसे वो वॉर्म्स पकड़ने के लिए ट्रांसफॉर्मेशन पिल्स भी ली थी। फिर शिजियान चेयरमैन को आराम से समझाता है कि हम ये प्रॉब्लम्स को बैठकर शांति से सॉल्व कर लेंगे, लेकिन चेयरमैन को गुस्सा आ रहा होता है और वो उसकी ओर तलवार फेंकता है, लेकिन शिजियान उसे पकड़ लेता है। ये देखकर सब लोग हैरान हो जाते हैं क्योंकि वो तलवार जिउ जिंग के थी। इससे शिजियान को गुस्सा आ जाता है और वो उसे धमकी दे देता है कि मैं सारी की सारी फेयरी मेडिसिन्स को डिस्ट्रॉय कर दूंगा और उसे समझाता है कि तुमको जो चाहिए वो हम तुम्हें देंगे, पर तायु और फेंग दोनों मिलकर उसका यूज करेंगे। पर इतने में ही सुइया शिजियान को थप्पड़ मारती है और कहती है कि ये करके तुम तायु को धोखा दे रहे हो। वो उसके आगे अड़ जाती है और ये देखकर शिजियान समझ जाता है कि आज तो बहुत बड़ा नुकसान होने वाला है। सब लोग सुइया के फेवर में हो जाते हैं। तब जोंगमैन कहता है कि अगर ऐसा ही है तो मैं अकेला लड़ूंगा और वो चेयरमैन के लोगों पर हमला करने लग जाता है। ये देखकर चेयरमैन को गुस्सा आ जाता है और वो जोंगमैन से लड़ाई करना शुरू कर देता है। जोंगमैन अपने आदमियों को कहता है कि जो भी उसको हराएगा उसे इनाम में मैं एक महीने के लिए सोल ऑफ लाइफ फ्री में दूंगा और वो लोग फाइट करना शुरू कर देते हैं। तभी वहाँ पर किंग फेंग का सिल्वर वहाँ जाता है। जियो की मदद जियो को किंग फैंग के आने से पहले वैली को सीज करने के लिए बोलती है। तभी एकदम शिजियान पर चेयरमैन का आदमी हमला करता है, लेकिन शिजियान उसे कहता है कि अगर तुम मेरी टीम में आ जाओगे तो मैं तुम्हें दो महीने की सोल ऑफ लाइफ दूंगा। ये बात वो अपने साथी को भी बता देता है और वो लोग मरने का ड्रामा करने लग जाते हैं। लोगों को लगने लगता है कि शिजियान सबको मार रहा है और सब हैरान रह जाते हैं। तभी जियो की मदर उसके पास जाकर उससे उसके स्किल्स का राज पूछती है तो शिजियान कहता है कि ये तो मैं कभी-कभी यूज कर लेता हूँ। उसी टाइम फिर शिजियान उस बीच से लिंगयू को इशारे देने का ट्राई करता है। ये देखकर जियो को गुस्सा आ जाता है और वो उस पर हमला कर देती है। वहीं दूसरी तरफ जोंग मैन घायल हो चुका था और चेयरमैन कहता है कि तुम्हारे बाद तो कौन ही बचाएगा ताइयू को, और शिजियान तो वैसे ही एक बिजनेसमैन है। तभी जियो एक कॉन्ट्रैक्ट लेकर आती है और शिजियान को वैली ट्रांसफर के एग्रीमेंट पर साइन करने के लिए बोलती है। तभी वहाँ चेयरमैन आकर शिजियान को 50-50% का ऑफर देता है और कहता है कि अगर वो ऐसा नहीं करेगा तो वो उसके टीचर को मार देगा। शिजियान बड़ी ही सोच में पड़ जाता है और फेयरी को कहता है कि उसने कोई भी डिसीजन लिया तो क्या तुम मुझे ब्लेम करोगे? पर इतने में ही जोंगमैन खुद को ही मार देता है ताकि चेयरमैन उसे ब्लैकमेल ना करे। इससे शिजियान को गुस्सा आ जाता है और चेयरमैन के मुंह पर स्पिट कर देता है। तब चेयरमैन जैसे ही उस पर हमला करता है तभी उसके आगे जोंगमैन आकर उसे बचा लेता है। उसका रूप एक बिल्कुल यंग मैन की तरह बन गया था और अब वो वैली से तालिस्मान को सील कर शिजियान को दे देता है और उसे पहाड़ से नीचे जाने के लिए बोलता है। शिजियान को भागते देखकर चेयरमैन उस पर हमला करता है पर जोंगमैन उसे रोक लेता है और तब जियो और चेयरमैन दो दो जोंगमैन को देखकर हैरान हो जाता है पर जियो एल्डर सन को बुला लेती है। वहीं जोंगमैन पर युआन हमला करके उसे रोक लेता है और शिजियान से भी तालिस्मान छीन लिया जाता है और सभी लोगों को घेर कर मारने ही जा रहे होते हैं कि वहाँ जियो आ जाती है और उन्हें बताती है कि ये हमारे लॉ के खिलाफ है, हम किसी को मार नहीं सकते। जियो शिजियान को जल्दी से वहाँ से जाने के लिए बोल देती है और शिजियान भी वैली को बचाने के लिए निकल लेता है। वहीं युआन और ओल्ड मैन के बीच फाइट हो रही होती है और बीच में ओल्ड मैन अपनी हार स्वीकार कर लेता है, लेकिन युआन तब भी उसका पीछा नहीं छोड़ता है। वहीं दूसरी ओर फेरी तलिस्मान को खा जाती है। अंधेरा होने ही वाला होता है, लेकिन शिजियान अभी तक अपनी डेस्टिनेशन पर नहीं पहुंच पाता। तभी शिजियान का दोस्त तितियान घायल होकर गिर जाता है। उसे बहुत ब्लीडिंग हो रही होती है। काऊ उसके लिए कुछ हर्ब्स ढूंढ रहा होता है पर उसे कुछ नहीं मिलता है और थोड़ी देर बाद ही तिदियान मर जाता है। तभी वहाँ लिंग्यू आ जाता है और तिदियान को अपनी पार से जिंदा कर देता है। उसके ठीक होने के बाद भी सभी परेशान बैठे थे। जब लिंग्यू उससे उनकी परेशानी का कारण पूछता है तो काऊ उसे बताता है कि उनका दोस्त बाओ एक धोखेबाज निकला। ताइयू के सभी लोगों को चेयरमैन ने पकड़ लिया है और अब वो बस चार ही बचे हैं। शिजियान तब सोच में पड़ जाता है कि अब उसे क्या करना चाहिए। फिर उसके बाद अदालत शुरू हो जाती है और उस रेसिपी को लेकर जिसे खाकर काफी लोग मर गए थे, तब वहाँ बायू आकर मास्टर शान को सब कुछ एक्सप्लेन करता है कि वो सब करने के लिए उसे तायु संप्रदाय ने फोर्स करा था। जोंगमैन को गिरफ्तार कर लिया जाता है। तब मास्टर कहता है कि इस केस की अच्छे से छानबीन करी जाए। तब लोज यू बोलती है कि वो इस केस की इन्वेस्टिगेशन करना चाहेगी। ये सुनकर चेयरमैन भड़क उठता है और जियो को नीच औरत कहकर बुलाता है और वो दोनों फाइट करने लग जाते हैं। तब मास्टर उन दोनों को धमकाता है और कहता है कि पहले जाकर शिजियान को ढूंढो। इतने में शिजियान खुद ही वहां आ जाता है। मास्टर उसे पकड़ने ही वाला होता है कि उसके आगे बाओ आ जाता है और सारी सच्चाई बता देता है कि उसने वो क्रिस्टल उसने अपनी माँ के लिए चुराया था, लेकिन उसी की माँ ने ही सारी सच्चाई बताने को बोला था। तभी वहाँ शिजियान सबको अपनी रेसिपी बनाकर दिखाने लगता है। शिजियान चेयरमैन को प्राउंस बनाकर खिलाता है तो उसे बहुत पसंद आती है, पर मास्टर शान उसे डांट लगाता है और कहता है कि वो बहाने बना रहा है। फिर मास्टर उसे वैली ऑफ इमॉर्टल को हैंड ओवर करने के लिए कहता है और जितना जल्दी हो सके उसे उतना करना पड़ेगा, नहीं तो वो जोंगमैन को हर्ट करेगा। ये सुनकर शिजियान क्रिस्टल से लिंग्यू को बुला लेता है। लिंग्यू अपने साथ एक एविडेंस लेकर आता है। वहीं खड़ा एक आदमी बताता है कि वो लेडी तो मर चुकी है, ये हमें पागल बना रहे हैं। तब जियाओ अपनी बेटी से वो बॉडी लाने के लिए बोलती है, लेकिन वो उसे बताती है कि वो बॉडी तो कल रात को ही चोरी हो गई थी। शिजियान सभी को बताता है कि लिंग्यू ने कल रात ही इन ओल्ड लेडी को अपनी पार से जिंदा करा है। वो चेयरमैन को कहता है कि लिंग्यू ने खुद इन लेडी की बॉडी में से जहर निकाला था और मैंने उस जहर को प्रॉन्स में मिला दिया था जो कि तुमने अभी खाया है। ये सुनकर सायु को गुस्सा आता है और वो शिजियान पर हमला कर देता है, लेकिन तभी लिंग्यू सायु को मार देता है। तब चेयरमैन लिंग्यू से माफी मांगता है और उसकी बॉडी से जहर निकालने के लिए कहता है। तब शिजियान उसे सच्चाई बताते हुए कहता है कि उसमें कोई जहर नहीं था और ये लेडी भी उसका दोस्त है जिसने ट्रांसफॉर्मेशन पिल खा रखी थी। और अब चेयरमैन शाह के पेट में गड़बड़ होने लग जाती है क्योंकि शिजियान ने प्राउंस में पेट खराब होने वाली दवाई मिलाई थी। लिंग्यू उसे ले जाने वाला होता है तो शिजियान उसे कहता है कि अगर तुम फार्म इसे वापस कर दोगे तो मैं तुम्हें बचा सकता हूँ, और तभी वो कॉन्ट्रैक्ट पर स्टैम्प लगा देता है। फिर तायु संप्रदाय को निर्दोष डिक्लेयर कर दिया जाता है और जब जियो की मदर स्पेस बीस्ट को लेने की कोशिश करती है तो वो उसे रोक देती है और उसकी मदर उसे थप्पड़ मार देती है। तभी वहाँ पर मास्टर जो मोहन वहाँ आ जाते हैं और उसे कहते हैं कि कल इसकी सॉन्गमैन से शादी है।
अगर इसका फेस खराब हो गया तो तुम सबको क्या जवाब दोगे? फिर जियो की मदर वहाँ से गुस्से में चली जाती है। तभी जोंग मैन और बाकी सब लोग गॉड को थैंक कर रहे होते हैं। तो जोंग मैन शिजियान से पूछता है कि जियो ने हमारी मदद क्यों करी? तब शिजियान जवाब देता है कि ये एक सीक्रेट है और मैं कल उनकी वेडिंग भी पूरी बर्बाद कर दूंगा और कहता है कि अगर जियो फेरी की हेल्प कर सकती है तो हमें भी उसकी हेल्प करनी चाहिए। अगले दिन उनकी वेडिंग का समारोह शुरू हो जाता है। दूर दूर से काफी लोग आते हैं। वहीं जोंग मैन और फेरी बाहर खड़े होकर सब देख रहे होते हैं। वो लोग शिजियान को घर पर ही बांध कर आते हैं ताकि वो शादी में कुछ हंगामा ना करे। जब वो लोग भी अंदर जा रहे होते हैं तो फेरी के हाथ से एक हथियार गिर जाता है। तो जब उनके गार्ड रोकते हैं तो जोंगमैन कहता है कि वो तो सिर्फ यहाँ खाना खाने के लिए आए हैं, लेकिन जब गार्ड फेरी को सारे हथियार निकालने के लिए कहता है तो फेरी में से बहुत ही सारे हथियार निकलते हैं। तभी जोंगमैन का भाई जियो के पास आ जाता है और उसे सारी सजावट दिखाता है, लेकिन जियो सीधा उसके मुंह पर गेट बंद कर देती है। शादी में तायु देखकर शाह और यान को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। सुइया को भी गुस्सा आ रहा होता है क्योंकि उन्हें बिल्कुल अलग बिठाया हुआ था। जोंगमैन के फादर को कोई आकर बताता है कि उन्हें अंजीते मैन का टोकन मिला है। तभी जोंगमैन के फादर सोच में पड़ जाते हैं कि आज कुछ ना कुछ गड़बड़ ना हो जाए। वहीं दूसरी ओर जोंगमैन खुशी में सबको सोल ऑफ लाइफ गिफ्ट करता है। जोंगमैन उस गिफ्ट को लेने के लिए उछल रहा होता है और उसका असिस्टेंट सीनियर उसे रोक रहा होता है। तभी चैंग के टेबल पर एक सोल ऑफ लाइफ आकर गिरती है तो उसे गुस्सा आ जाता है और वो टेबल को तोड़ देता है। तभी वहाँ आसमान से गुलाब की पत्तियां गिरने लगती हैं और वहीं जियो एक बिल्कुल डिफरेंट लुक में वहाँ पर आती है। जोंगमैन उसे बचपन से ही पसंद करता था, इसलिए उसे ऐसा लग रहा था कि उसका सपना पूरा होने जा रहा है। जियो कुछ अजीब सा डांस करने लग जाती है और सब लोग उसे देखकर हंसना शुरू कर देते हैं। तभी वहाँ एक और जियो आ जाती है और पहले वाली जियो पर अटैक कर देती है। वो वाली जियो और कोई नहीं बल्कि शिजियान होता है। उसने ट्रांसफॉर्मेशन पिल खा रखी होती है और जियो बिल्कुल शिजियान की कई बातों को फॉलो करने लग जाती है। जोंगमैन उस पर हमला करने वाला होता है, लेकिन जियो उसे ये कहकर रोक देती है कि आज वो उसी के हाथों मरेगा। जियाओ भी अपने गार्ड्स को उसे पकड़ने के लिए उसके पीछे भेज देती है। जियो उन्हें भी रोकने के लिए बोल देती है। चैंग भी उसी के फेवर में बोल रहा होता है, लेकिन शिजियान बोल देता है कि ये मोटा कौन है। तभी शाह भी उस पर हमला कर देता है, लेकिन शिजियान उसी की ही सवारी बनाकर उसे हवा में लेकर उड़ जाता है। ये देखकर जोंगमैन के फादर को गुस्सा आता है और वो उन दोनों की फैमिली के बीच का रिश्ता खत्म कर देते हैं। वहीं दूसरी ओर शिजियान और जियो बातें कर रहे होते हैं।
शिजियान उससे पूछता है कि कहीं तुम्हें पछतावा तो नहीं हो रहा। तब जियो जवाब देती है कि वो उसे शादी नहीं करना चाहती है क्योंकि वो पहले अपनी खुद की पहचान बनाना चाहती है और सब चीजों के लिए उसे थैंक्स भी करती है। तभी वहाँ लिंग्यू के साथ में और भी लोग आए हुए थे और वहाँ पर शिजियान भी पहुँच जाता है। तब लिंग्यू सबको नाइन डायलॉग के बारे में बताता है और इंटरनल टेस्ट लेता है। इस टेस्ट में सबको अपनी अपनी स्पिरिट को बुलाना होता है। शिजियान की स्पिरिट एक बच्चे वाली थी जिसको देखकर सब लोग चौंक जाते हैं और हंसने लगते हैं। फिर लिंग्यू उसको स्पिरिट सरेंडर करना सिखाता है और शिजियान की स्पिरिट उसी के पीछे पड़ जाती है। भागते भागते शिजियान उसी के ऊपर बैठ जाता है। तब लिंग्यू सबके स्पिरिट का कनेक्शन कट कर देता है और शिजियान को सिखाता है कि किस तरह स्पिरिट को पकड़ा जा सकता है। तब जोंगमैन उसे बताता है कि लिंग्यू पहले स्पिरिट को प्यूरिफाई करना चाहता है, लेकिन शिजियान का तो पूरा ध्यान ही ज्यू पर होता है, जिसने सियन और यान को बुला लिया था अपने प्रोटेक्शन के लिए। तभी जोंगमैन गुस्से में अपने फादर से मिलने निकलता है तो गार्ड उसे रोक लेता है, लेकिन वो उस गार्ड को भी मार देता है। वहीं दूसरी ओर मास्टर शैन देखता है कि फेयरी वर्ल्ड में डेमन एंटर कर चुका है और सभी को मार रहा है, और तभी लिंग्यू सबको मार्शल स्पिरिट स्किल सिखाता है और बताता है कि जो भी इस स्किल को मैनेज कर लेता है वो इस नई लेवल की प्यूरिफाइड स्पिरिट में एंटर कर सकता है, लेकिन जो भी पार्टिसिपेट करेगा उसे अपनी 20 साल की लाइफ भी पे करनी पड़ेगी। तभी शिजियान बोलता है कि तुमको हमको देखकर लगता है कि हम में से किसी के पास इतना कुछ होगा, और तभी शिजियान उसको एक आइडिया देता है जिससे वो ज्यादा अर्निंग कर सकता है। तब वो उसे कान में कुछ बताने लगता है और लिंग्यू सबको कहता है कि जो सबसे ज्यादा बोली लगाएगा उसे एंट्री करने को मिलेगी। तभी ज्यू मास्टर सबसे महंगी 301 सोल ऑफ लाइफ की बोली लगाता है और अंदर एंटर कर लेता है। ज्यू के साथ उसके गार्ड्स सिल्वर और गोल्ड भी अंदर एंटर कर लेते हैं, जिसके लिए उसे 903 इयर्स ऑफ लाइफ पे करना पड़ता है। इसके बाद बाकी सब भी एक सोल ऑफ लाइफ पे करके अंदर आ जाते हैं। वहाँ पर मेंथन बैठा होता है और शिजियान बोलता है कि हम फाइट ना करके ब्रेन का यूज करते हैं, पर मैंथन चीट करके उसे बाइट करने लगता है। तभी सुइया उसे बचाने लगती है तो उसको उसके गार्ड्स रोक लेते हैं, पर तभी वहाँ सीनियर आकर उन दोनों को बचा ले जाता है। शिजियान को जब अगले दिन होश आता है तो जिया उसे बहुत डांटने लगती है, पर तभी वहाँ सीनियर आ जाता है और उन्हें बताता है कि अभी भी स्पिरिट फॉर गेम्स चल रही है। तभी सुइया वहाँ चली जाती है और वो ट्रैप में फंस जाती है। शिजियान और सीनियर उसे दूर से देख रहे होते हैं। गोस्ट फैमिली जुइया को अंदर ले जाकर पकाने वाली होती है, लेकिन इतने में वहाँ शिजियान आ जाता है और उसे बचा लेता है।
वहीं दूसरी ओर जियू गुस्सा करता है कि उन्हें अभी तक शिजियान क्यों नहीं मिला। तब उनके गार्ड सिल्वर और गोल्ड उसे कहते हैं कि आप सिर्फ एलिमेंट एब्जॉर्ब पर फोकस रखो, बाकी हम देख लेंगे। वहीं पर जियू भी मास्क लगा कर आई होती है और शिजियान भी स्पिरिट कल्टीवेट करने बैठा होता है। उसी टाइम वहाँ पर एक लड़की आती है और शिजियान को देखकर काफी खुश हो जाती है। जब जुया उसे वहाँ से जाने के लिए बोलती है तो वो लड़की उसकी एक भी नहीं सुनती और उन दोनों के बीच शिजियान को लेकर लड़ाई हो जाती है। तब वो लड़की उसे कहती है कि अगर मैंने तुम्हें हरा दिया तो ये जगह भी मेरी होगी और शिजियान भी। फिर वो दोनों स्पिरिट प्लेस में जाकर फाइट करने लगती हैं और दूसरी ओर शिजियान कल्टीवेट करते टाइम उसी दुनिया में पहुंच जाता है जहां वो बार-बार चला जाता था। वहां उसे गोंगलिंग दिखाई देता है जो कि फ्रीज हुआ पड़ा था। तभी उसे एक आवाज आती है, you are too much late, जो कि गोंगलिंग की होती है। गोंगलिंग उसे उसकी बर्फ पर रखे तालिस्मान को तोड़ने के लिए कहता है। शिजियान के उस तालिस्मान को तोड़ते ही गोंगलिंग वहां से आजाद हो जाता है, लेकिन शिजियान उसे फिर से फ्रीज कर देता है और उसके आगे शर्त रखता है कि उसे जुया को बचाने और जियू को हराने में उसकी मदद करनी होगी, तभी वो उसे वहां से आजाद करेगा। गोंगलिंग उसकी शर्त मानने को तैयार हो जाता है। वहीं दूसरी ओर जुया और वो लड़की अभी तक लड़ रहे होते हैं। जुया जीतने ही वाली होती है कि वहाँ एक लड़का आ जाता है और उस पर अटैक कर देता है, पर तभी मंतन आकर उसे बचा लेता है। वहीं शिजियान गोंगलिंग को उसके स्पिरिट पावर को यूज करने के लिए पूछता है तो वो उसे कहता है कि तुम जितना चाहो मेरी पावर्स यूज कर सकते हो, पर उसको उसकी स्पिरिट को पहले प्यूरिफाई करना होगा। और वही शिजियान को अकेले देखकर उसे दो बंदे वहां मारने आते हैं, लेकिन शिजियान तब तक उन एलिमेंट्स को एब्जॉर्ब कर चुका होता है और साथ ही उसकी फाइव स्पिरिट सर्वेंट्स भी तैयार हो चुके थे। तभी शिजियान को वही स्पिरिट बीस्ट नजर आती है जिसमें जुया फंसी हुई थी। जुया को बचाने के चक्कर में वो खुद भी वहां फंस जाता है। जुया को बचाने के लिए शिजियान उस तालिस्मान को तोड़ देता है जो कि फेक होता है और वो उस फॉर्मेशन को तोड़कर जुया को बचा लेता है। ये सिर्फ जोंगमैन या गोंगलिंग ही तोड़ सकते थे। तभी वहाँ कुछ लोग आ जाते हैं और उन्हें मारने लगते हैं। तो वो नोटिस करते हैं कि शिजियान का तो सच में गोंगलिंग के साथ कोई कनेक्शन है और सब देखते हैं कि उसने एक डेमन लेयर फॉर्मेशन का यूज करके पूरा सेटअप बना लिया है जिससे वो उन सबको गेम की दुनिया में ले जाकर उनके साथ फाइटिंग गेम खेलता है। वहाँ पर सबसे वो एक एक करके बदला लेता है और सबको बाहर ले आकर छोड़ देता है। और तभी एक जोर से धमाका होता है। तभी एक स्पिरिट उसे वो स्क्रीन रिमूव करने के लिए बोलती है, वरना वो मारा जा सकता है। फिर शिजियान सब बंद कर देता है। तब वहाँ सब लोग रोने लग जाते हैं। तो शिजियान उन सभी को बताता है कि वो भी एक छोटे से गांव से है। तो शिजियान सबको वो सिखाने का बोलता है तो सब रेडी हो जाते हैं।
शजियान को स्पिरिट से बातें करके देखकर जुया चौंक जाती है, पर शजियान उन्हें झूठ बोल देता है कि वो एक स्टमक लैंग्वेज है और मैनगन को उसकी बातों पर विश्वास भी हो जाता है। तभी वहाँ सिल्वर और गोल्ड भी आ जाते हैं और सबको अपना बंदी बना लेते हैं। वो लोग शजियान को अपने साथ ले जाते हैं। उनके जाते ही सब लोग फ्री हो जाते हैं। वही लिंग्यू जो कि चैंटिंग कर रहा था, जिसे एक क्रीचर ने खा लिया था, उसी टाइम वहाँ कुछ लोग एक क्रीचर के साथ आ जाते हैं और खुद को लिंग्यू के फॉलोअर्स बताते हैं। तभी उन क्रीचर्स में से लिंग्यू बाहर निकलता है और कहता है कि भला एक क्रीचर मुझे कैसे खा सकता है। तभी शाह लिंग्यू को फिर से अंदर धकेल कर ले जाता है। साथ ही बाकी के किकर्स फेंग गेट के लिए दौड़ते हैं, पर लिंग्यू के गार्ड्स उसे बंद करने जाते हैं तो उन्हें वहाँ स्टील इविल चाइल्ड मिलता है और वो उनको मारकर वहाँ से चला जाता है। तभी जब सभी गेट पर पहुँचते हैं तो वहाँ सिल्वर और गोल्ड खड़े होते हैं और शजियान और जू साथ में बैठकर बात कर रहे होते हैं और मास्टर उसे एलिमेंट को एब्जॉर्ब करने के लिए कहता है, जिन्हें वो काफी इजीली एब्जॉर्ब कर लेता है। मास्टर को उसे देखकर लगता है कि अगर ये इसने कर लिया तो मैं क्यों नहीं कर सकता। उसके ओवरफ्लो होने की वजह से उसके एमिनेंट बाहर निकलने लग जाते हैं। तभी वहां पर थ्री डेमन्स आ जाते हैं और सब लोगों पर अटैक करके उनका सोल ऑफ लाइफ निकालने लग जाते हैं। वो तीनों मास्टर गोंगलिंग की तलाश में आए होते हैं। तभी शिजिया मास्टर जियो को गोंगलिंग बताने लगता है। ये सुनकर जियो को गुस्सा आ जाता है और वो शिजियान पर हमला कर देता है। तभी उनमें से एक डेमन जियो को उठाने लग जाता है तो गोल्ड और सिल्वर उस पर अटैक कर देते हैं और बाकी सब लोग भी मिलकर उन डेमन्स को डिस्ट्रॉय करने का डिसाइड करते हैं। और तभी शजिया वहां पर बचे हुए एलिमिनेट्स को एब्जॉर्ब करने के लिए बैठ जाता है। डेमन्स और लोग सब फाइट कर रहे होते हैं तो बीच में एक डेमन बहुत जोर से जियो पर अटैक कर देता है और उसे घायल कर देता है। बचने के लिए वो जैसे ही भागने लगता है तो उसको वहां गोल्ड रोकने के लिए आ जाता है और गोल्ड उसे अर्थ सील बार को यूज करने के लिए बोलता है, लेकिन जियो को तो वहां से भागने की ही पड़ी होती है। तभी सिल्वर उन तीनों डेमन्स को पकड़ लेता है। ये देखकर शिजियान स्पेस पर्ल्स को कलेक्ट करने के लिए बोलता है। जियो को भागते टाइम उसका भाई जोंगमिन पकड़ लेता है और मारकर कहता है कि अगर तुम फेयरी वर्ल्ड में खुद की एक रेपुटेशन बनाना चाहते हो तो सील तुम्हें ही तोड़नी होगी। तभी डेमन्स वहां से बाहर जाने का ट्राई करते हैं, लेकिन सील की वजह से वो नहीं जा पाते हैं। तभी उनमें से एक डेमन को वहां स्पेस पर्ल मिल जाता है और वो वहीं पर कल्टीवेट करने बैठ जाते हैं ताकि वो उस सील को तोड़कर बाहर निकल सके।
तभी वहाँ के सब लोग प्लान बनाते हैं कि उनमें से किसी एक को गोंगलिंग बनकर डेमन्स के पास लेकर जाएँगे और उस पर एकदम हमला कर देंगे। तब वो शज़ियान को गोंगलिंग बनाकर उसके आगे ले जाते हैं। जब वो चेक करने लगते हैं कि ये गोंगलिंग है या नहीं, तब पीछे से एकदम मोंग आकर उस पर हमला कर देता है और शज़ियान वहाँ से भागने लग जाता है। भागते समय उसके फुटप्रिंट्स छपने लग जाते हैं, जो कि डेमन देख लेता है कि ये गोंगलिन के हैं। तब वो डेमन्स उसका पीछा करने लगते हैं और अपने डेंटल गार्ड छोड़ देते हैं। फेरी और सीनियर दोनों पूरी तरह से घायल हो चुके थे। तभी एक डेमन उन्हें मारने के लिए आता है तो उसके आगे मनगन आ जाता है, क्योंकि वो फेरी को अपनी सिस्टर मानता है और उसे बहुत प्यार करता है। तभी वहाँ घोस्ट वैली आ जाते हैं और डेमन्स के साथ फाइट करना शुरू कर देते हैं। वहीं एक डेमन घोस्ट की वाइफ को पकड़ लेता है और कहता है कि अगर तुम्हें अपनी वाइफ को बचाना है तो तुम्हें जियो को खाना होगा। जैसे ही घोस्ट जियो को खाना शुरू करता है तो उसको बचाने के लिए शज़ियान वहाँ आने लगता है, लेकिन उसे डेमन पकड़ लेता है और मारने लगता है। लेकिन वो सब एक इल्यूजन था जो कि घोस्ट कर रहा था। तभी हेवनली थंडर स्टार्ट हो जाता है और घोस्ट के पास भी कम होने लगती हैं और वो डेमन्स भी इल्यूजन से बाहर आ जाते हैं और वहाँ से भागने लगते हैं। एकदम वहाँ पर एक जोरदार धमाका होता है, जिससे सबको लगता है कि घोस्ट और उसके वाइफ मर गए हैं। पर तभी एक गड्ढे में वो दोनों उनको नजर आते हैं, जिन्हें देखकर सब खुश हो जाते हैं। तभी एकदम वहाँ क्रिस्टल बॉल आकर गिरती है और उसमें से डेमन बाहर आता है, जो कि अब तक जिंदा होता है। वो घोस्ट और उसकी वाइफ के पार्ट्स को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। फिर वो डेमन मास्टर अपना खुद का एक डेंटल गार्ड बना लेता है। अगर वो ज्यादा देर तक वहाँ रहता तो पूरा माउंटेन डिस्ट्रॉय हो सकता था। तभी जियो डेंटल क्लोन से फाइट करने के लिए आती है। शिजियान तब वो एक क्रिस्टल में से ड्रैगन स्वॉर्ड निकाल लेता है और उस डेंटल क्लोन की उस मैजिक आर्टिफैक्ट पर जाता है। शिजियान के बाल फिर से ब्लैक होने लग जाते हैं और तब तो शिजियान कहीं और ही होता है और उसे पता चल जाता है कि जो लड़ाई कर रहा है वो गोंगलिंग है। डेमन भी शिजियान को देखकर समझ जाता है कि वो गोंगलिन है। डेमन उस पर हमला करने लगता है तो गोंगलिंग उसे एक पंच मारकर हरा देता है, लेकिन वो फिर से खड़ा होकर सबको मारने लगता है। तभी वहाँ गोल्ड ओल्ड मैन आ जाता है और डेंटल क्लोन जितना लंबा हो जाता है उसकी सोल ऑफ लाइफ को एब्सॉर्ब करने लगता है, लेकिन गोल्ड बीच में ही उसे रोक देता है तो क्लोन उसे मार मार कर घायल कर देता है। तब जियो की हेल्प से सिल्वर उसे ठीक कर देता है और वो फिर से फाइट करने के लिए खड़ा हो जाता है। तभी क्लोन गोल्ड ओल्ड मैन को पीछे से वार करके उसे बुरी तरह से घायल कर देता है।
जैसे ही जियो उसे बचाने आती है तो क्लोन उसे भी पकड़कर उसकी सोल ऑफ़ लाइफ को खींचने लगता है, पर तभी शिजियान वहाँ आकर उसे बचा लेता है। दूसरी तरफ़ मास्टर शैन जोंगमिन को सील करके जोंगमैन की सील को रिमूव करने के लिए कहता है, लेकिन वो उसकी भी एक नहीं सुनता और लिंग्यू जो कि उस क्रीचर के अंदर था, उससे लड़ाई कर रहा होता है, उसको भी मारकर बाहर आ जाता है। तभी शिजियान गोल्ड और सिल्वर के पास जाकर उनकी हेल्प माँगता है कि वो उनकी आर्टिफैक्ट्स पार्ट्स उन्हें दे दे। गोल्ड और सिल्वर दोनों जैसे ही अपनी पार्ट्स उन्हें देते हैं तो वो दोनों फेयर होना शुरू हो जाते हैं। उनकी आर्टिफैक्ट से शिजियान क्लोन को मार देता है और डेमन्स को भी शूट कर देता है। फिर शिजियान नाइन स्टार पार का यूज़ करके स्टार को तोड़ देता है और सबको बाहर निकाल ले जाता है। वहाँ से जाते ही सामने उनके जोंगमैन खड़ा होता है और वो सबको बंदी बनाने का ऑर्डर दे देता है। वो जैसे ही उन्हें मारने के लिए आगे बढ़ता है तो वहाँ जियो आ जाती है और उन्हें मारने से रोक देती है। तब जोंगमैन उसे बोलने लग जाता है कि तुम एक डेविल का फेवर कर रही हो और वो उसे शादी करने के लिए भी कह देता है। लेकिन शिज़ैन आगे आकर उसे कहने लग जाता है कि अगर जियो तुमसे शादी नहीं करना चाहती है तो तुम उसे धक्का नहीं कर सकते हो और वो दोनों फाइट करने लग जाते हैं। तभी वहाँ चांग युआन आ जाता है तो जोंगमैन उसे कहता है कि आपका कोई भी रिश्ता है शिजियान के साथ तो आप उसे बचा सकते हैं, जिस पर चैंग कहता है कि मैं तो यहाँ बस तुम्हें परेशान करने के लिए आया हूँ और दोनों फाइट करने लग जाते हैं। तब जोंगमैन उसे ये कहकर चला जाता है कि चांग फैमिली तुम्हें प्रोटेक्ट करने के काबिल नहीं है और यहीं ये एपिसोड खत्म हो जाता है।